अपने प्रेमियों का अच्छा संकल पूरा करवाने वाले 84 का ताला खोलने वाले बहारी वेवहार की बजाए अंतर की भावना को महत देने वाले कूरे समर्थ संसत्गुरु उज्जयन वाले बाबा उमकान जी महराज ने बताया कि शाकहारी सदाचारी नशा मुक्त बनने के लिए अपने परिवार जनों रिष्टेदारों पड़ोसियों दोस्तों ग्रहकों दुकानदारों सहकर्मियों को समझा ले जाओ तो बहुत से जीवों की रक्षा आगामी कुद्रती कहर से हो जाए और बहुत से लोग पाप से बच जाए हम आप लोग यही परोपकार का काम करने के लिए बनाए गए हैं यहां लोग दुनिया कमाने में लगे हैं और आप उसे छोड़ कर ससंग में आ रहे हैं जमीन मिटी पर बैट रहे हैं रूखी सूखी रोटी जो मिल जाए खा रहे हैं तो उनमें और आप में कुछ अंतर है या नहीं हम आप लोग यही परोपकार का काम करने के लिए बनाए गए हैं यह समझ लोग भेजे गए हैं बुरे लोगों का अगर संकल पूरा हो जाता है तो अच्छ करने वाले अलब होते हैं और जब आदिमी की बुद्धी अनि सम्झो की काम नहीं करती है और आठ भाव से उस प्रभू को पुकारते हैं तो मदद करने वाले भी रहते हैं कोहर मदद करता है यह महत्मा मदद करते हैं समरद गुरू मदद करते हैं प्रभू किसी ने किसी को पढ़ाना और बना करके मदद करा दिया करता है तो यह है धर्ति इस धर्ति पर अनि शम्जों के हार तरह की वश्था है ऐसी वश्था उसने कर रखी है लेकिन यही काम जब दूसरे लोग कर ले जाएंगे तो आप क्या करोगे अरे हम आप तो यही काम करने के लिए बनाएग में समय बेजेगे हैं और लोग वहां पटाका चोड़ रहे हैं वहां बढ़िया बढ़िया मुनe, में लाइट जलाएंगे हो लोग 皮ट रहे हैं लोग को खेंगे वह बड़े शोकीन हैं बड़े आदमी आदमों यह वह बहुत के लोग फेट रहे great. दिवाली का दिवाला निकल जा रहा है जुआ में और आप यहां घर छोड़ कर के आए हो और यहां बैठे हुए हो इस मित्ती में जमीन में रोटी खा रहे हो शुकी रूखी जो जली बुनी में जाती बची होई वो जो लोग माल काट रहे हैं तो आप में और उनमें अंतर है